आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कर भला हो भला। नदी के किनारे एक पेड़ था। पेड़ पर एक कबूतर बैठा था। कबूतर ने देखा एक चींटी पानी में गिर गई है और वह अब डूबने ही वाली है। कबूतर को दया आ गई। उसने पेड़ की एक सूखी टहनी गिरा दी। टहनी देखकर चींटी उस पर चढ़ गई और डूबने से बच गई। कबूतर पेड़ से उड़ा और टहनी को पानी से बाहर ले आया। चींटी को बड़ी खुशी हुई। उसने कबूतर को मन ही मन धन्यवाद दिया। एक दिन एक शिकारी आया। उसकी नजर कबूतर पर पड़ी। कबूतर पेड़ की डाल पर बैठा था। शिकारी ने कबूतर का शिकार करना चाहा। वह तीर से निशाना साधने लगा। उसी समय एक उड़ते हुए बाज की नजर भी कबूतर पर पड़ी। बाज भूखा था। उड़ता हुआ वह पेड़ के निकट आया और उसकी ऊंची डाल पर बैठ गया। वह कबूतर को खाकर भूख मिटाना चाहता था। कबूतर संकट में पड़ गया। सोचने लगा, नीचे शिकारी है और ऊपर बाज, यह जाए तो किधर जाए, जान गंवानी ही होगी। कबूतर ने एक दिन चींटी को बचाया था। अब चींटी की बारी आई। उसने भी कबूतर को बचाना चाहा। वह झट शिकारी के पास पहुंच गई और लगी उसे काटने। शिकारी के हाथ पांव हिले, निशाना चूक गया। उसका तीर बाज को लग गया। तीर लगते ही बाज गिरा और मर गया। कबूतर की जान बची और वह वहां से उड़ गया। ठीक ही कहा गया है, कर भला हो भला। यहाँ पे कुछ शब्दों के अर्थ दिए गए हैं, ये आपको याद कर लेना है। जैसे संकट, संकट मीन्स होता है मुसीबत। शिकारी, शिकारी मीन्स पशु पक्षियों को मारने वाला। चूकना, चूकना माने होता है मौका छूट जाना। बाज, बाज एक शिकारी पक्षी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching video.